So hello and welcome back again to another new video. So guys कैसे हो आप सभी? I hope आप सब मस्त होंगे। सो गाइस मैं एक और नए वीडियो को लेके आ गया हूँ आपके पास। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टोटल सोल्यूशन कैमरे से रिलेटेड, जो कि A5 and A5s में आपको देखने को मिल रहा है। कैमरा को लेकर के बहुत सारा ऐसा इशूज़ आ रहा है, जैसे कि मुझे बार बार COMMENT आ रहा था कि कैमरा को रिलेटेड एक वीडियो बनाइए कि कैमरा हमारा जो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, कोई सेटिंग्स अच्छे से यूज़ नहीं हो पा रहा है। तो हम जो कि अपने डिवाइस के अंदर से हम लोग जो सेटिंग्स को यूज़ करके A5 and A5s Oppo के डिवाइस के अंदर अपने कैमरे की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो गाइज़ इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस वीडियो में टोटली बताने वाला हूँ, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला वीडियो, तो जरा भी वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। और यदि आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो या फिर चैनल मेरे लगातार देखते हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा गाइज़, क्योंकि मुझे एक सब्सक्राइबर और एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं आप तक के लिए वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ। क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बहुत लोग आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है कि क्यों आखिर हम लोग का कैमरा प्रॉपर्ली वर्क क्यों नहीं करता है। तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। सो गाइस सबसे पहले यहाँ पर हम जो कि फ़ोन के सेटिंग में चले जाते हैं। A5 and A5s के फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट करके एक ऐप एक ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली से सेलेक्ट कर देना है। ऐप मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको ऐप लिस्ट में चले जाना है। जितने भी आपका फ़ोन के अंदर जितनी भी एप्लीकेशन रन हो रही होगी वो यहाँ पर शो करेगा। सो गाइस जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर शो का और शो किया है और आपको यहाँ कर कैमरा पे कैमरा को सर्च कर लेना है। कैमरा को जैसे ही सर्च कर लेते हो तो यहाँ पर देख सकते हो स्टोरेज यूजेस दिखेगा और डाटा यूजेस डिटेल में देखा जाएगा। उसके बाद परमिशन और मैनेज नोटिफिकेशन। सबसे पहले डाटा यूजेस में स्टोरेज यूजेस में चले जाना है। अगर आपको कैमरा से रिलेटेड बहुत सारा ऐसा इशू आ रहा है तो ये टेक्निक को यूज़ कीजिए, हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉपरली वर्क करेगा। और भी अदर ओप्पो के डिवाइसेज है तो ये सेटिंग्स को आप यूज़ कर सकते हो। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आपको यहाँ पर क्लियर डाटा नहीं करना है, क्लियर कैशेस करना है। चलिए मैं एक बार और अच्छे से आपको दिखा देता हूँ। क्लियर कैशेस करना है, याद रखें ध्यान से, आपको क्लियर कैशेस में आपको सेलेक्ट कर देना। जैसे आप क्लियर कैशेस करते हो यहाँ पर जितनी भी जंक फाइल होती है वो हंड्रेड परसेंट रिमूव हो जाएगी। इससे क्या होगा, आपकी जितनी भी गंदगी होगी कैमरे पे वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर हो जाएगा और ये हंड्रेड परसेंट जड़ से ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपको उसी प्रोसेस में जाना है, फिर से बैक कर चले जाना है। उसके बाद फिर ऐप मैनेजमेंट में चले जाना है, उसके बाद ऐप लिस्ट में जाना है। अगर आपको यहाँ कैमरा नहीं मिलता तो आपको सिंपली से यहाँ सर्च कर लेना है कैमरा। जैसे कि देख सकते हो मैं सर्च कर रहा हूँ। जैसे ही मैंने सर्च किया तो मुझे कैमरा यहाँ पर ओपन हुए दिखा। तो स्टोरेज में फिर से चले जाना और देखना है फिर से कैसेस यहाँ पर जमा है कि नहीं। अगर फिर से होता है तो आपको यहाँ क्लियर कैसेस एक बार और करना है। इसी तरह आपको एक बार और, मतलब तीन बार लगातार आपको क्लियर कैसेस में क्लिक करना है। उसके बाद बैक चले जाना है, डेटा यूजेस डिटेल में जाना है कि देख सकते हो यहाँ डेटा जो है कहाँ कहाँ जो है यूज हो रहा है आपके कैमरे में। तो देख सकते हो गाइज यहाँ पर जो कि है बैकग्राउंड डाटा को हमेशा इनेबल करके रखना है। देख सकते हो बैकग्राउंड डाटा इनेबल करना है और अनरिस्ट्रिक्टेड बाय डाटा सेविंग इसको ऑफ करना है। उसके बाद बैक चले जाना है, परमिशन में आपको चले जाना है। परमिशन में जाने के बाद देख सकते हो शायद ये भी हो सकता है वजह कि आप परमिशन ग्रांट नहीं किए होंगे अपने डिवाइस के अंदर कैमरे को, इसीलिए आपका कैमरा जो प्रॉपरली वर्क नहीं करता होगा।
तो यहाँ पर आपको परमिशन अलाउड कर देना, पर परमिशन अलाउड है, ये सब आपको अलाउड कर देना। उसके बाद बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको मिनिमाइज़ करना है और आपको कैमरे को ओपन करना है सिंपली तरीके से। कैमरा को जैसे ही आप ओपन करते हो तो देख सकते हो यहाँ प्रॉपरली तरीके से मेरा जो कैमरा वर्क कर रहा और सारा का सारा मोड यहाँ पर मेरा वर्क कर रहा। तो आप लोग भी जल्दी से जाइए, ये टेक्निक को यूज़ कीजिए और ज़्यादा खास सेटिंग्स यहाँ दिया गया नहीं, बस जो भी मैंने बताया वो सबको टिप्स को फॉलो कीजिए और यहाँ पर आपका कैमरा जो है प्रॉपरली वर्क देखने को मिलेगा। तो कैसा लगा वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।